त्रिपुरा में बीजेपी सरकार के चार महीने पूरे होने को हैं, लेकिन आखिरकार सरकार ने क्या क्या अचीव किया है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं मुख्यमंत्री त्रिपुरा के बिप्लब देब जी। बिप्लब जी, ये बताइए कि पिछले चार महीने में क्या क्या अचीवमेंट आप तीन सबसे बड़े अचीवमेंट मानेंगे अपनी सरकार के?
तीन सबसे बड़े अचीवमेंट है ट्रांसपेरेंट सरकार, स्वच्छ सरकार, जो नरेंद्र मोदी जी का मेन थीम वही है, भ्रष्टाचार मुक्त सरकार। तो एक तो इसीलिए ट्रांसपेरेंट सरकार करने के लिए हमने ई टेंडरिंग किया, हमने जो रिक्रूटमेंट जो पॉलिसी है उसको चेंज किया, उसको हमने ओनली रिटन टेस्ट के ऊपर रखा, एकदम ट्रांसपेरेंट है। तो कि त्रिपुरा में नौकरी के ऊपर ही बहुत ज़्यादा लोग निर्भर करते सरकारी, तो उसमें भी दल दास के तरफ से आप करोगे तो टैलेंट नहीं आती, जो ओरिजिनल गरीब है व उनको नौकरी चाहिए वो नहीं आ पाते, तो क्वालिटी ऑफ वर्क नहीं मिलती। क्वालिटी ऑफ वर्क नहीं मिलेगा तो क्वालिटी ऑफ सिस्टम नहीं मिलेगी, क्वालिटी ऑफ सिस्टम नहीं मिलेगी, क्वालिटी ऑफ सोसाइटी नहीं मिलती। उसके ऊपर हमने जोर दिया। उसके बाद हमने देखा त्रिपुरा में महिला के ऊपर सबसे ज़्यादा निर्यातन होती थी इस राज्य में। तो एक तो एफआईआर नहीं करना, पार्टी फीस मिडिल में आ जाती है, तो हमारे सरकार आने के बाद एफआईआर का संख्या बहुत बढ़ी है, आप देख लेना डाटा, कन्विक्शन रेट बढ़ी है, एफआईआर भी बढ़ी है। तो दूसरा, हमने इस चीज़ को कम करने के लिए होम डिपार्टमेंट में हॉरिजॉन्टल टेन परसेंट महिला के लिए रिजर्वेशन, उसका कारण वही है, महिला को इस डिपार्टमेंट के पुलिसी व्यवस्था में इनको जितना लाया जाएगा तो उतना महिला का सशक्तिकरण होगी। तो इस तरीके से हमने ये कहा, इंडस्ट्री के लिए जैसे नौजवान को रोजगार चाहिए, स्वरोजगार चाहिए, और उसको डेवलप करने के लिए हमने जैसे स्किल डेवलपमेंट के थ्रू एक सौ एक लाख चालीस हज़ार का ट्रेनिंग एवं रोजगार का व्यवस्था है, साथ ही साथ हमने जो इंडस्ट्रियल जो पॉलिसी है उसको भी ट्रांसपेरेंट कर दिया, उसको भी सिंगल विंडो सिस्टम जो कि गुजरात में नरेंद्र मोदी जी ने बहुत पहले ही कर दिया और बीस स्टेट में हो चुकी है, किंतु त्रिपुरा में नहीं कर रहा था, उस तरफ ध्यान ही नहीं है। तो हमने सिंगल विंडो सिस्टम लागू किया। इसका मतलब आप स्मॉल स्केल इंडस्ट्री हो, छोटी इंडस्ट्री, उसको अपने रास्ता दरवाजा आपने आपके स्टेट में क्यों आएगा दूसरा, आपको ऐसा कुछ करना पड़ेगा जो दूसरों को परेशानी ना हो। जैसे ही गवर्नमेंट परेशानी ना हो ऐसा व्यवस्था कर देगा तो अपने आप लोग इसे यह इन्वेस्ट करेगा, यहाँ के लोग उस दिशा में जाएगा। अब कोई नौजवान है, ग्रेजुएशन किया, बीकॉम किया, एमकॉम किया, नौकरी के लिए पीछे पीछे घूम रहा है, तो कुछ लोगों को इच्छा होता है तो मैं मुद्रा बैंक का लोन लेके कुछ करूं, तो अब लोन लेके करने के लिए जाता है तो उसको एक बार म्यूनिसिपल काउंसिल में एनओसी लेना पड़ेगा, एक बार पानी के डिपार्टमेंट में, एक बार बिजली के डिपार्टमेंट में, एक बार इंडस्ट्री डिपार्टमेंट में, एक बार सीएम के यहाँ, एक बार कंसर्न मिनिस्टर के पास तो, तो एक साल तो उसी में चला जाता है। तो उससे आप बोलने से नहीं होगा। पिछले सरकार के सीएम ने भी टाटा को बुलाया था, उसके बाद टाटा ने टाटा देके चला गया। तो बोलने के बाद उसको इम्प्लीमेंट करिए, तब वो धरातल में दिखेगी। तो ये जैसे इंडस्ट्री में हमने सिंगल विंडो सिस्टम लागू किया है, पीडब्ल्यूडी में ई टेंडरिंग किया है, ट्रांसपेरेंट रिक्रूटमेंट नीति किया है, टेन परसेंट महिला के लिए रिजर्वेशन होम डिपार्टमेंट में किया है। उसके बाद जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग है त्रिपुरा में, वो पॉलिटिकल जो यूनियन बाजी है उसके ऊपर उठ के हमने किया है। हमने पूछा ही नहीं ये कौन सी पार्टी का क्या है, उसको देखे करो। ये जो सिस्टम बनी हुई थी चालीस साल से, उसमें एक विराम लगी है। लोगों को लगता है नहीं भाई काम के हिसाब से ये सरकार असेसमेंट कर रहे हैं। उसके बाद इस बार जो हमने बजट है वो बहुत बड़ा अचीवमेंट है। ये पहली बार त्रिपुरा में जीरो डेप्रिसिएट बजट हमने तैयार की, सामने पेश की त्रिपुरा। तो आप एक तरह तो त्रिपुरा को स्वनिर्भर बनाना चाहते हो। आ, हमारे पूर्वतन मुख्यमंत्री और जो पुराने कांग्रेस के नेता वो लोग थे, जो आज दुनिया में बहुत लोग नहीं भी है, तो इन लोगों ने त्रिपुरा को जो पूर्ण राज्य का दरवाजा, इसके लिए आंदोलन मिल, मिल के किया। किस लिए किया कि केंद्र शासित रहने से हमारा त्रिपुरा उठेगा नहीं, हम अपने पैर में खड़ा होंगे। तो कितने साल पहले ये आंदोलन किया, किंतु त्रिपुरा को खड़ा ही नहीं कर पाया। तो इसीलिए हमने, क्योंकि जब तक आपको केंद्र सरकार को नहीं लगेगी जो आप कुछ करना चाहते हो, तब जाके वो खड़ा होता है कोई व्यक्ति। कब तो इसमें त्रिपुरा में जैसे हमने अभी जीरो डेप्रिसिएट बजट किया, बजट करने के बाद साथ ही साथ सेवेंथ पे कमीशन की जो पैसा उसमें है उसको रख के उसको जीरो डेप्रिसिएट बजट तैयार किया है। उस बजट में साथ साथ जो मेरिट है उसको भी पहली बार हमने जो टॉप फाइव होगा अलग अलग ट्वेल्व एवं टेंथ में एग्जाम में टॉपर होगा, पहला पांच, इनको अवार्ड देना सरकार की तरफ से। उसके बाद सब्जेक्ट वाइज जो टॉप होगा, टॉपर होगा उनको देना, उसका स्पोर्ट्स कल्चर उसमें भी जो टॉपर होगा उनको भी देना, ये हमने किया था। उसके बाद सिविल सर्विस में जो ऑफिसर्स है इनमें जो टॉपर होगा अच्छा काम कर इनको भी देना, ये प्रोत्साहन, ये एक पॉजिटिव वाइब्रेशन लेके जा रहा है।
बात वाइब्रेशन की करते हैं तो फिर ज़मीनी स्तर पर सच्चाई कुछ और भी नजर आती है। कई बार मॉब लिंचिंग की घटना हुई है दो, जिस पर काफ़ी सारी बातें हो रही हैं कि जिस तरह से अफवाहें फैली हैं, आपने इंटरनेट सर्विसेज दो तीन दिन के लिए बंद रखी, इसको कैसे देखते हैं आप?
देखिए, ये एक इंटरनेशनल चक्र है, उसके साथ जो सभी समय हमारे देश के सोच सोच के विरुद्ध में रहता है, वो लोग इनको बहुत अच्छे से हैंडल करता है। तो मैं इसमें नहीं जाऊंगा कि आज पॉजिटिव मैं बोलना चाहता हूँ, नेगेटिव नहीं बोलना चाहता हूँ। और आप लोग को जानकारी, ये सिर्फ त्रिपुरा में हुई, त्रिपुरा में तो ये लगभग ख़त्म हो गया। हमने एक दो परिवार को पाँच पाँच लाख रुपया आर्थिक मदद भी दी कि उस पूरा परिवार को दोबारा जीना है, रहना है। और सरकार इसमें साथ देता है जनता की, जनता के सरकार है। तो ये तो तमिलनाडु में भी हुआ, ये तो दूसरे प्रदेश में भी हुई है, दिल्ली में भी हुई, तमिलनाडु में है, बाकी सब प्रदेश में ये एक इंटरनेशनल एक चक्र है जो कि अस्थिरता फैलाना चाहता है। तो उसके साथ सभी समय आपने देखा, इतिहास गवाह है, जो लोग विदेशी सोच में विश्वास करते हैं इनको बहुत मजा आता है, वो इनको लेके बैठ जाता है। और हम लोग है जो पॉजिटिव जो थिंकिंग है, जैसे अभी खरीफ फसल के लिए कल कैबिनेट ने 25% बढ़ा दिया रेट दाल चावल, तो वो मैं वो बताना चाहता हूँ किसान को, वो ढूंढ के लाएंगे जो महाराष्ट्र में एक किसान उनके पैसा नहीं दे पाया, तो हम साथ साथ इसके साथ साथ पॉजिटिव भी जो 25% बढ़ाया है किसान को, न्यूनतम जो प्राइस है, बहुत बड़ी बात है, सौ के जगह में एक सौ पच्चीस रुपया देगा, उसको लगे।
ऐसा क्यों होता है कि आप जब भी कोई चीज़ बोलते हैं तो वो, अगर हम बात करें सोशल मीडिया इंटरनेट पर, तो वो कोई ना कोई चीज़ आप बोलें कि महाभारत के समय इंटरनेट था, संजय की जो दूरदर्शिता थी और बाकी सारी चीज़ों पर काफ़ी सारी बातें हुई हैं या सवाल या इस तरह के उठे हैं, इसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, मैं नया कुछ नहीं बोलता हूँ, जो इस देश में है वही कहता हूँ, और जो कहता है उसको मैं प्यार करता हूँ, जो नहीं कहता है उसको मैं प्यार करता हूँ। और इसका मतलब लोग मेरे बारे में व मेरे सरकार के बारे में अच्छा कुछ करे ये चाहता है, इसलिए मुख्यमंत्री बिप्लब देब के ऊपर नजर नहीं, मुख्यमंत्री के ऊपर नजर है। तो नजर रहे तो अच्छी चीज है। मेरे ऊपर माँ, जैसे माँ का नजर तो बच्चे के ऊपर रहता है, तो वो, वो बच्चा जरूर अच्छा करता है। तो मेरा भी पूरा विश्वास है, मेरा नजर, सभी का नजर मेरे ऊपर है, तो इसका मतलब मुख्यमंत्री के ऊपर है, बिप्लब देब मुख्यमंत्री के ऊपर त्रिपुरा का, ये मेरे लिए अच्छा है। तो मैं, मैं अच्छा करने की कोशिश करूंगा। और साथ ही साथ मैं ये भी कहता हूँ, जो पत्थर फेंकने वाले जो होता है उससे पत्थर लेके रास्ता बनाने वाले का ताकत ज़्यादा होता है।
तो मैं उसमें विश्वास करता हूँ। हमारे प्रधानमंत्री जी भी वही रास्ता विश्वास करता है। जिन्होंने भी पत्थर फेंका तो उनको पर दोबारा नहीं फेंकना है, उस पत्थर को लेके रास्ता बनाना है। और हमारा दिशा वही है, डेवलपमेंट का है, त्रिपुरा को एक दिशा देना है।
आप दिशा की बात करते हैं, आपके विरोधी पक्ष कहते हैं कि आप उनके घर तोड़वा रहे हैं, उनके पार्टी ऑफिस तोड़वा रहे हैं, आप ऑर्डर देकर ये सारा काम करवा रहे हैं और वाम मोर्चा और लेफ्ट के जितने भी समर्थक हैं वो एक के बाद एक इस्तीफा दे रहे हैं ये कहकर कि आपकी सरकार उन्हें परेशान कर रही है।
ऐसा वास्तव में नहीं, आप घूम के देखिए तब तो मेरे को पीछे थोड़ा सा जाना पड़ेगा। पिछले जो पंचायत इलेक्शन हुई थी उसमें शायद मेरे को पूरा फिगर याद नहीं, 600 से 900 के बीच वो संख्या होगी जो कि बिना प्रतिद्वंदिता में, प्रतिद्वंदिता में जीते हैं। दूसरे ने यहाँ नॉमिनेशन दाखिल ही नहीं किया, इनको ऐसे दे दिया। त्रिपुरा इतना पॉलिटिकल स्टेट है, आपको लगता है जो कोई पंचायत के इलेक्शन में खड़ा नहीं होना चाहेगा, इतना प्यार कर रहा था, इसी स्टेट में इतना एंटी इनकम्बेंसी थे तो पंचायत में लोग खड़ा नहीं हो पाएगा, आपको क्या लगता है? तो बलपूर्वक तो इन्होंने जीता था उस समय, आप बलपूर्वक जीता है, उसका रिएक्शन हो रहा है। और जैसे ही सरकार चेंज हुई, आपने देखा तीन तारीख के बाद हम लोग रोक रहे, मैं खुद सीएम होके भी रोक रहा हूँ कि मैं पार्टी प्रेसिडेंट भी हूँ, भाई रोको, तीन तारीख के बाद जो रहा है उनको छानबीन करो, उसको पार्टी में रोक नहीं पा रहा है, सब पार्टी में ज्वाइन कर रहा है, मिसिल कर रहा है, वो लग जाता है। तो वो सीपीएम से बड़े मात्रा में आके तीन तारीख के बाद पार्टी में ज्वाइन कर लिया। अब वही लोग है, मेंबर है, वही लोग है वो उसमें है, तो वो इन लोगों ने रिजाइन दे दिया। तो रिजाइन दिया तो खाली हो गया। तो मेरा काम डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करना है। तो इसलिए हम लोग हमारे पंचायत मिनिस्टर जो अभी डिप्टी सीएम भी है, उन्होंने तो विधानसभा में तो बोले हैं, बोले हम जहाँ जहाँ खाली हुए हैं वो हम बाई इलेक्शन कराएंगे, उसका प्रोसेसिंग हम कर रहे हैं। हम निर्वाचित प्रतिनिधि में ही विश्वास करते हैं, वही व्यवस्था त्रिपुरा में होने वाले हैं। और ये जो रेजिग्नेशन हुई है, कहीं भी आपने देखा होगा बिप्लब देब गए, इनको ज्वाइनिंग कराया है, डिप्टी सीएम गए ज्वाइनिंग कराया है, कोई मंत्री गए ज्वाइनिंग कराया है, एक फोटो आपके पास सीपीएम के पास नहीं है। वो गांव में लोगों ने, इन्होंने बलपूर्वक उस समय इन लोगों को खड़ा कर दिया था और उसी का उनको वही न्यूटन का थर्ड वो है सूत्र है, वही लागू हुआ। आप जैसा करोगे ऐसा भरोगे, तो इसमें हम कहां से आ गए?
गांजा की बहुत खेती होती है, गांजा पर आपने यहाँ पर अभी सबसे ज्यादा एक्शन लिया है, गांजा हब कैसे बन चुका था त्रिपुरा?
ये देखिए, यहाँ किसी को रोजगार स्वरोजगार देने का सिस्टम कम्युनिस्ट कहीं डेवलप्ड नहीं करना चाहता है। चीन की बात करता है, चीन से स्वरोजगार का भी सीख लेना।
तो चीन में जो दादागिरी करता है वो सीख लेगा, किंतु चीन में जो छोटा छोटा प्रोत्साहन देना, तो गांधीवादी समाज व्यवस्था चीन ने लागू कर दिया, तो उस व्यवस्था को तो सीपीएम फॉलो नहीं करता इंडिया में, भारत में। तो इस राज्य में लोगों को रोजगार नहीं दे के इन्होंने सबको गांजे खेती की तरफ भेज दिया, फैंसीडल की ब्लैक मार्केटिंग की तरफ भेज दिया। और सबसे दुख होता है आज मेरे यहाँ बड़े मात्रा में जनजाति है, बहुत सरल है, इन लोगों को तो बर्बाद करके रख दिया। और ब्राउन शुगर, कोकीन, ये त्रिपुरा में मिलती है, अगरतला में मिल जाता है। कितना माने छोटा सा त्रिपुरा है, वो गांजा उगाने में नंबर वन है। तो ये सब, और वो भी पूर्वतन मुख्यमंत्री मानिक सरकार के कॉन्स्टिट्यूंसी में नंबर वन है, उनके कॉन्स्टिट्यूंसी में मुख्यमंत्री 20 साल उनके कॉन्स्टिट्यूंसी में, उनके कॉन्स्टिट्यूंसी में ऐसा ऐसा गांव है, मैं गया हूं, आप लोगों ने कवर भी किया होगा, जिस गांव में एसीसीसी का जो लिस्ट है 2011 के सेंसस के रिपोर्ट, उसी सेंसस रिपोर्ट को ही एक्सेप्ट किया केंद्र के कैबिनेट ने, सरकार ने, उसी के ऊपर बेस करके सभी फैसिलिटीज देता है, चाहे तो घर हो, चाहे चाहे तो पानी हो। उसमें इनके कॉन्स्टिट्यूंसी में, मानिक सरकार जी के कॉन्स्टिट्यूंसी में ऐसा गांव है जिसमें एसईसीसी के लिस्ट में एक व्यक्ति का नाम नहीं है, पूरा गांव के गांव खत्म। इसलिए वो भी जनजाति है, इसलिए रास्ता भी नहीं, मैं मैं खेत के लाइल होता उस पर गया हूं, चीफ सेक्रेटरी भी मेरे साथ गए थे, इसलिए नहीं दिया क्योंकि वो सीपीएम नहीं करता। इस तरीके से त्रिपुरा को किया और गांजे को खेती बना के लोगों को, नौजवानों को, सबको उस तरफ ढकल दिया है। और नशा में पड़ जाओ तो अपने आप उसमें व्यस्त रहोगे, आप कुछ मांगोगे नहीं। एक दिन नशा करते करते आप बीस साल में मर जाओ, चालीस साल में मर जाओ, इनको क्या मतलब है। तो उसको हमको रोकना है, जनरेशन को आगे बढ़ाना है। इसलिए हमने पहले आते ही नशा मुक्त त्रिपुरा करने के लिए हमने आगे आया और हमने पिछले ढाई तीन महीने के अंदर लगभग पंद्रह हजार किलो के आसपास गांजा पकड़ा, पंद्रह हजार किलो। और पिछले दो साल का हमने एक डाटा देखा, दो साल में ये पुराने सरकार ने दो साल में पांच हजार किलो के आसपास। अब नमूना देखिए, इसका मतलब लोगों को, मीडिया को दिखाने के लिए थोड़ा सा, तो हमने दो महीने में होता है पंद्रह हजार किलो। और हमने साथ ही साथ जो गांजा अभी सीजन है, जैसे उसको चारा लगा था इसका प्लांटेशन के लिए, तो हमने लगभग सत्ताईस लाख के आसपास जो ये प्लांटेशन है उसको ख़त्म कर दिया चारा में, अब लगाने नहीं दूंगा तो उगेगा ही नहीं, तो आप मूल से ख़त्म कर दो तो बिजनेस ही नहीं होगा। तो 97 आदमी को हमने अरेस्ट किया और पिछले सरकार ने 5 साल में 47 आदमी को अरेस्ट किया। और इसमें पुलिस के कुछ लोग मिल गए थे, क्योंकि सरकार मिले हुए थे, सरकार तो इन्हीं के थ्रू करता था, रास्ता साफ करो जाते समय। तो कितने सारे पुलिस के अधिकारी अब जेल में हैं।
अभी आपके लिए अगले तीन छह महीने में सबसे बड़े चैलेंजेस क्या होंगे त्रिपुरा के लिए? तीन बड़े चैलेंजेस।
चैलेंजेस तो देखिए, चैलेंजेस मेरे आ, मैं चैलेंज तो नहीं होना चाहिए, चैलेंज नहीं, आ, इसको विजन होना चाहिए। चैलेंज क्यों करूं मैं, किसके साथ चैलेंज करूं? थर्टी सेवन लाख जनता के साथ मेरा चैलेंज हो ही नहीं सकता। मेरा सरकार का विजन है, जो विजन डॉक्यूमेंट्स में रखा, तो हमारा अगले जो छः महीने हो व सात महीने, मेरा पहला लक्ष्य है जो कुछ नौजवानों को जैसे ए आर बटालियन के थ्रू टी एस आर का रिक्रूटमेंट होगा, वो पॉलिसी तैयार कर दिया हमने, तो ट्रांसपेरेंट तरीके से नौकरी मिलेगी, तो उसमें बाईस सौ के आसपास नौकरी मिलेगी। तो ये जो नौजवान है इनको बाईस सौ नौकरी त्रिपुरा के लिए बहुत बड़ी बात है। उसके बाद एजुकेशन में एजुकेशन में हमने दस हज़ार तीन सौ तेईस की नौकरी चली गई इनके कारण से, तो अभी तो अट्ठारह जुलाई तक सुप्रीम कोर्ट ने कल दिया है समय इनको। तो हमने इस बार बजट में चार बीएड कॉलेज रखा, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट का जो पॉलिसी है एजुकेशन माने टीचर का, इसमें आपको टेट भी होना चाहिए और बीएड भी होना चाहिए। तो हमने चार बीएड कॉलेज, इनमें से एक महिला के लिए आरक्षित, अब भी महिला है, एक महिला के लिए आरक्षित रखा है, रिजर्वेशन ओनली महिला के लिए होगा। और हम चाहते हैं बड़े मात्रा में महिला टीचिंग जॉब में आए। महिला टीचिंग जॉब में आता है तो माँ जैसे घर को पालता है, ठीक इस तरीके से स्कूल को वो, वो उस तरीके से तैयार करता है, माहौल लाभ होते हैं सोसाइटी के, अच्छे स्टूडेंट निकाल के आता है। तो इसमें टीचिंग में हमारे पास पंद्रह से सोलह हज़ार के आसपास हम नए रिक्रूटमेंट करने वाले हैं नए पॉलिसी में, ट्रांसपेरेंट पॉलिसी में। तो ये धाप धाप में हम करने वाले हैं। और साथ ही साथ ये भी है क्योंकि उस, उस सिस्टम को फॉलो करना पड़ेगा, तो हम एक रिलैक्सेशन के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट को बोला, वो रिलैक्सेशन आ गई होगी, जिसमें आपको जैसे रिटन टेस्ट में आपने सिलेक्शन हो गया, होने के बाद आफ्टर देन सरकार आपको लोन दे देगा, व्यवस्था कर देगा, एजुकेशन लोन हो जो भी हो, सरकार देगा व्यवस्था, पैसा लगाएगा और जैसे भी हो। और आपको बीएड प्राइवेट से करे, बाहर से करे, त्रिपुरा में बीएड करे और टेट करे, और उसके बाद आपको जब अपने जॉब में ज्वाइन करेंगे तो आप अपने सैलरी से आप पैसा दे दीजिए। तो इसीलिए इनको, मेरे को तब क्या क्वालिटी ऑफ टीचर भी मिल गया और इनको जॉब भी मिल गया, और सेवेंथ पे कमीशन जब लागू हो जाएगा अच्छा सैलरी भी मिल जाएगी, और सेवेंथ पे का पैसा जब बाजार में आएगी तो ये बाजार में आएगी तो लोगों के पास पैसा पहुंचेगा और नया रोजगार भी सृजन होगा। तो इस तरीके से हमने सोचा है।
आ, सोचना बहुत अच्छी बात है, लेकिन अभी जब बात करते हैं वाम मोर्चा आपको जिस तरह से बार बार घेरती रहती है और आने वाले दिनों में चुनाव आ रहे हैं, लोकसभा के लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या होगा त्रिपुरा के लिए?
लोकसभा के लिए तो चैलेंज हमको कहीं दूर दूर तक कुछ दिखता नहीं। हम ये सोच रहे हैं, मैं ये मैंने मैं कभी भी ऊपर वाला मेरे को इसके लिए मैंने अहंकारी ना बनाए, मैंने आत्मविश्वासी बनाए, तो उस दिशा में हम लोग काम करते हैं। लोकसभा में हम लोग ये सोच रहे हैं तो मोदी जी को कैसे हाईएस्ट वोट से जिता के दो एमपी दे, उसका हम सोच रहे हैं। जीतेगा उसमें तो मेरे को लगता नहीं आपको भी सोचना चाहिए, वो तो जीतते निश्चित है।
ये कॉन्फिडेंस अच्छी बात है, लेकिन मुझे ये बताइए कि लेफ्ट टू राइट ये एकमात्र पहला स्टेट था जिसने ऐसा इतिहास रचा है, इस इतिहास को कैसे देखते हैं आप?
ये त्रिपुरेश्वरी माँ का बहुत बड़ा हम लोग के ऊपर, त्रिपुरावासी के ऊपर उनका आशीर्वाद है, वो नहीं तो संभव नहीं होता। इसको मैं पूरा मैं मानता हूँ और मेरे मानने नहीं मानने से कुछ नहीं होता, माँ तो माँ ही होता है। और मैं उदयपुर से हूँ जहाँ त्रिपुरेश्वरी माँ का मंदिर है, मैं छोटे से उस मंदिर में गया हूँ और ये करिश्मा ही हुआ। बाकी थर्टी सेवन लाख त्रिपुरा का जो जनता है, उनके जो जुनून था, उनको जो स्वाधीन होने का जो सपना था कि कम्युनिस्ट से निकल, ये भी बहुत बड़ी वो होता है, कम्युनिस्ट के साथ रेवोल्यूशन करना बहुत बड़ी जुनून होना चाहिए। जनता के अंदर जुनून पैदा हुआ, वो माँ ने पैदा किया होगा, नहीं तो संभव कैसे होगा। हम, मैं प्रेसिडेंट हूँ, पार्टी सामने एक व्यक्ति को करता है, बिप्लब देब सामने था। और एक तो माँ का आशीर्वाद, दूसरा थर्टी सेवन लाख त्रिपुरावासी, और तीसरा जो बड़ा व्यक्ति हो नरेंद्र मोदी। चार चार रैली त्रिपुरा में, एक डिस्ट्रिक्ट के बराबर है, दो रैली की थी। हमने जब साहब को रिक्वेस्ट किया, मेरे भाई साहब और भी दो रैली, तो मैंने मेरे को याद है कैलाश शर्मा सुनावरा में हेमंत दा ने बात किया उनसे, हेमंत विश्व शर्मा जी ने बात की, मेरे को एसएमएस किया, बोले अध्यक्ष को हमने बता दिया और साहब तैयार हो गए, तुम लोग भी वहाँ एक बार बता देना तुम्हारा राम माधव जी। हमने देखा, बताया। तो जाते समय एयरपोर्ट में बोल दिया मैं आ रहा हूँ और मैं और भी दो रैली करूँ, तुम लोग तैयारी करो। तो ये जो प्रधानमंत्री इतना व्यस्ततम समय से निकाल के चार जनसभा दिए, उसके बाद तो उसी समय प्रमाणित हो गया बीजेपी का सरकार आ रहा है, कोई माने रखा ही नहीं कुछ भी, जन लहर आ गया रास्ते में। तो इसलिए अकेला कोई व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता है, संगठित रूप से समय बलवान होता है। समय साथ दिया था, समय मतलब वही आबाद त्रिपुरेश्वरी मंदिर में जाता है। और मैं आपके माध्यम से पूरे देशवासी को बोलूंगा, एक बार आके मेरे त्रिपुरेश्वरी माता का दर्शन करे, आशीर्वाद ले, जरूर कल्याण होगा। जैसे कि त्रिपुरा को किसी को लगता है 25 साल की कम्युनिस्ट सरकार को माने हरा सकते हैं, कठिन है लगता है, तो उनको जरूर आना चाहिए। तो ये कठिन काम को कोई कर सकता है तो त्रिपुरेश्वरी माता कर सकती है। तो इसलिए जीवन में भी व्यक्तिगत रूप से भी लोगों को ऐसा कोई इंजीनियर है, डॉक्टर है, वो चाहता है मैं देश का नंबर वन डॉक्टर बनूंगा, जरूर पढ़े, बिना पढ़े तो हो नहीं सकता, किंतु उस विश्वास को और भी शक्तिशाली बनाने के लिए तो एक बार माँ के पास आए, दर्शन करे। और मैं मानता हूँ और मैं देखा हूँ जरूर उसको फल मिलेगी और वो अपने जीवन में बहुत अच्छा काम कर सकता है।
ये बड़ी दिलचस्प बात है कि नेता जब भगवान के डिवाइन इंटरवेंशन की बात करते हैं, लेकिन अपनी मेहनत अपनी जगह होती है और जनता का आशीर्वाद जिसे मिलता है उसी पर ऊपर वाले का भी आशीर्वाद होता है। कैमरा पर्सन तापस बैरी और प्रबीर दास के साथ मनोज्ञा लोईवाल, त्रिपुरा आज तक। The BJP alliance government in Tripura is completing almost four months, and with this month they will be entering into another season and another challenges. But what are the achievements of the Tripura government in past few months? Let's talk to Mr. Biplab Deb, who's the Chief Minister of the state. Mr. Deb, give me an idea on what are the top three achievements that you see of your government in past few months.
Transparent recruitment policy. Second is home department 10% reservation for womens, Nasha Mukt Tripura, e-tendering in first time in PWD department, and four, आपने तो थर्ड बोला, fourth is single window system for industry and commerce department for small scale industry and others development. तो
So these are quite a, a lot of achievements, but there are political allegations also against you that you are forcing to break down and also vacate the left offices in the state, maybe destroy them, saying that they are illegal, and also compelling left cadres to join BJP. How true is that?
Uh, this allegation is wrong totally, uh, because uh, all the party office, illegal construction, government land, तो गवर्नमेंट लैंड को क्यों लेके बैठेंगे? ये प्रॉपर्टी ऑफ पब्लिक 37 लाख से जनता का प्रॉपर्टी है, उसमें आपने इलीगल कंस्ट्रक्शन बना दिया तो जनता ने सरकार बनाया, तो वो मैं कैसे, जो कोई पॉलिटिकल पार्टी है वो इलीगल कंस्ट्रक्शन करके वहाँ से अपना सोच तैयार करेगा, तो उससे तो इलीगल सोच तैयार होता है। उसी कारण से त्रिपुरा में गांजा का खेती उन्होंने तैयार की, उन्होंने महिला के ऊपर जो अत्याचार सबसे ज़्यादा यहाँ तैयार की। तो ये सब उसके साथ जुड़े हुए। मैंने तो एक तरह देखे तो कम्युनिस्ट बंधु के लिए अच्छा किया, उनको पाप मुक्त किया है। और मैं आज भी डेमोक्रेसी है, वो करे अपना रेंट में ऑफिस ले, बस ज़मीन खरीद के बनाए, मैं कहीं नहीं मना करूंगा, ये अधिकार है इनका। किंतु इलीगल जगह में बैठ के, सरकारी ज़मीन में बैठ के तीन मंजिला उठा देगा और उसमें वो एक पार्टी चलाएगी, ऐसा तो भारत में दूसरी दुनिया में नहीं है। इनको ये दिखता है दूसरी स्टेट में क्या है, क्या दिल्ली में है क्या इलीगल जगह पे पार्टी ऑफिस है? एक दिखा दीजिए मेरे को, एक दिखाइए, मुंबई में दिखाइए, नहीं है। तो नहीं है तो त्रिपुरा में क्यों होगा? त्रिपुरा देश के तो बाहर नहीं है। त्रिपुरा के लिए कम्युनिस्ट के लिए एक आइन बनाएगा और दिल्ली के लिए एक आइन, ऐसा तो नहीं है।
इस्तीफे पड़ रहे हैं बार बार, 2000 से ज्यादा पंचायत की सीटें खाली हो चुकी हैं पिछले कुछ महीनों में, और आरोप लग रहा है कि आप के प्रेशर में ये ऐसा हो रहा है क्योंकि आप बीजेपी प्रेसिडेंट भी हैं।
देखिए, मेरे प्रेशर में क्या होता है वो दिख रहा है। मेरे प्रेशर में, मेरे नहीं, मेरे कैबिनेट के प्रेशर में ट्रांसपेरेंट रिक्रूटमेंट पॉलिसी होता है, मेरे प्रेशर में ई टेंडरिंग होता है, मेरे प्रेशर में टेन परसेंट महिला रिजर्वेशन होता है, मेरे प्रेशर में सिंगल विंडो सिस्टम होता है, मेरे प्रेशर में जीरो डेप्रिसिएट बजट तैयार होती है, मेरे प्रेशर में सेवेंथ पे कमीशन की पैसा बजट में आती है। ये ज़रूर मेरे कैबिनेट के प्रेशर से हुई है। और जो इनके प्रेशर में हुई थी वो त्रिपुरा से विदा होना चाहिए, जनता ने वही राय दिया। इसमें कहीं भी दूर दूर तक सरकार कहीं भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है। सरकार तो डेवलपमेंट के साथ जुड़ी हुई है, ये पार्टी सरकार चलाते हैं ऐसा नहीं है। इनको गलतफहमी कि इनके सरकार पार्टी चलाती है तो इसलिए वो दूसरे को भी वही सोच उसी चश्मा से देखता है। तो मैं इनको आपके माध्यम से रिक्वेस्ट करूं, रिक्वेस्ट करूंगा, जो आप अपना चश्मा चेंज करिए और डेवलपमेंट के जो दिशा है उस चश्मे से देखिए तो आपको सब कुछ ठीक लगेगा। आप आपने 25 साल की जो चश्मा लगाया था वो चश्मा लोगों ने निकाल दिया, आपने नहीं छोड़ा, आप भी छोड़ दो तो आपको बिप्लब देब का सरकार ठीक लगेगा। ऐसे तो मानिक सरकार जी ने हमारे बजट का विरोध तो नहीं किया, उन्होंने हाउस में बोला भी है जो हम इस सरकार को समय देना चाहते हैं और ये बहुत सारी अच्छे काम इस सरकार ने किया, उन्होंने बोला है। तो ऐसा नहीं है, वो भी मुख्यमंत्री थे, वो भी त्रिपुरा के मुख्यमंत्री चार बार थे। मैं आज उनके चेहरे पे देखता हूँ, मेरे को लगता नहीं है वो चाहेगा गांजा का खेती बने, किंतु उनका कॉन्स्टिट्यूंसी सबसे ज़्यादा बन गया था। मैं नहीं आ, मानता हूँ कोई मुख्यमंत्री, आज मैं मुख्यमंत्री मेरे को समझ में आता है, जो मेरे राज्य का बच्चा ब्राउन शुगर ले, अफीम ले, हमको लगता नहीं कोई इंसान आता भारत में पैदा होता है, उनको कहीं भी नहीं लगेगा जो इलीगल चीज़ को मैं बंद कर रहा हूँ। होता तो विधानसभा में ना उठाता, इतना बड़ा सेशन गई है तो क्यों नहीं उठाया असेंबली में?
गांजा आप पर आपने कार्रवाई की है, गांजा काफी किलो अरेस्ट हुआ है, सीज किया गया है और उस पर कार्रवाई हुई, उस पर क्या कार्रवाई की है अभी तक?
हमने गांजे में तो आज तक माने इतना ढाई महीने का कार्रवाई है, सरकार आते ही हमने गांजे के पीछे लग गया, नशा मुक्त त्रिपुरा ऐसा नहीं था, डेढ़ महीने के बाद लगा, इसका मतलब डेढ़ महीना बाद दो महीना हुआ, दो महीने में हमने पंद्रह हजार फिफ्टीन थाउजेंड किलो गांजा हमने रिकवर किया है और डिस्ट्रॉय किया है। और पिछले सरकार ने दो साल में पाँच हजार किलो, तो अब आपको समझ में आता है सरकार के डिफरेंस कितना है। हमने 97 आदमी को अरेस्ट किया है, पिछले सरकार ने पाँच साल में 47 को अरेस्ट किया है। तो ये साफ दिखता है जो हमारा सरकार नशामुक्त त्रिपुरा करने के साथ साथ उसे कारण है, नशामुक्त त्रिपुरा करेंगे तो त्रिपुरा से करप्शन खत्म हो जाएगी, क्राइम खत्म होगी और महिला के ऊपर अत्याचार कम हो जाएगी।
आप जिसकी बात कर रहे हैं उस पर ये भी अत्याचार लग रहे हैं कि आरोप लग रहे हैं कि मॉब लिंचिंग की घटनाएं हो रही हैं, ये आपको कितना परेशान करती हैं?
देखिए, ये एक इंटरनेशनल एक र्यूमर है पूरे भारत को स्थिर करने के लिए। ये चेन्नई में भी दिखा, दिल्ली में भी देखा, त्रिपुरा में तो बहुत एक दो घटना घटी है। तो ये इसमें जो जब भी इस तरह की घटना घटती है तो इस देश में जो लोग विदेशी भावनाओं को एवं मानसिकता संपन्न है, इनको बहुत मजा आता है, वो इसको एडोप्ट कर लेता है और उसी में वो चलना शुरू कर देता है। तो इसी कारण से वो लोगों को मजा आता है। और मैं ये कहूँगा जो त्रिपुरा में एक दो आदमी के परिवार को नुकसान हुआ, हम परिवार के साथ खड़े हैं और पाँच पाँच लाख रुपया करके हमने उनको सरकार से अनुदान भी दिए हैं कि उस परिवार को आगे बढ़ाना है। तो सरकार जनता के साथ है और हमारे त्रिपुरा में ऐसा कोई बहुत बड़ी इसको प्रॉब्लम नहीं माना जाता है।
तो इसको तो मुकाबला हमारे प्रधानमंत्री जी ढंग से कर रहे हैं और मेरे को लगता नहीं पूरे देश में इससे कोई बहुत बड़ी नुकसान हो जाएगी, क्योंकि डेवलपमेंट के साथ लोग जाना चाहता है।
अफवाहें फैल रही हैं, उसको कैसे रोकना चाहते हैं आप, जो बार बार कभी बच्चा चोरी या इस पर अफवाह लग जाती है और लोग फिर पीट के पीट के मार देते हैं?
नहीं, ऐसा नहीं है, बहुत ज़्यादा नहीं हुआ। मैं बोले त्रिपुरा में ऐसा कुछ बहुत कुछ भी नहीं हुआ। त्रिपुरा में एक जो मोहनपुर में हुई है मेरे लॉ मिनिस्टर कॉन्स्टिट्यूंसी में, तो वो तो विद इन सिक्स आवर सॉल्व हो गया। वो ज़मीन का मामला है। ज़मीन के मामले में वो जो छोटे बच्चे हैं सोलह साल सत्रह साल के अरेस्ट भी हो चुका है, उन, उन्होंने मारा, उसका जो कुड़ाली वो भी मिल गया, सब कुछ मिल गया, तो उसके साथ उसका कोई रिलेशन नहीं है। और ये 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 वहाँ भी इस टाइप की ही घटना घटी है। तो वो इसके पीछे मैं आपको बोलूँ ना, अल्टीमेटली दिखाई दे, मैंने गांजे के, आप, आपने बार बार पूछ ही रहे, गांजे के मामले में मैं आज बताता हूँ, जितने भी अरेस्ट हुआ वो कम्युनिस्ट जो पार्टी के साथ जुड़े लोग थे, क्योंकि इलीगल बिजनेस कभी भी, मैं आपको चैलेंज के साथ बोलता हूं, मैं मुख्यमंत्री हूं आज, मेरे को एहसास है उसका, सरकार के मदद के बिना कभी भी स्मगलिंग या इलीगल बिजनेस डेवलप्ड हो ही नहीं सकता। तो इसलिए वो गांजा का खेती मेरे सरकार आने के बाद उगा ऐसा नहीं, वो उस सरकार में उगी हुई थी। और जो लोग अरेस्ट होने वाले थे, जो लोग इलीगल काम करने वाले थे, वो सरकार के साथ नहीं रहेगा, वो कर ही नहीं सकता। तो इसलिए जो भी अरेस्ट हो रहा है, मेरे पास डाटा है, तो मैं इसको बोलना नहीं चाहता हूं क्योंकि जनता तो मेरे प्रदेश का ही है आज। तो सब लोग इनके साथ जुड़े लोग हैं, कम्युनिस्ट के साथ जुड़े लोग हैं, जो भी अरेस्ट हुआ है।
एक सवाल और कि जो आप जो भी बोलते हैं, महाभारत की बात हो या फिर कि लोग एम्प्लॉय करें, अगर गाय अगर रखें तो वो इसको इस अंदाज में हमेशा प्रेजेंट कर दिया जाता है, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
देखिए, मैं कोई नया कुछ नहीं बोलता हूँ। मैं इस देश में मेरा जन्म हुआ है और ये जो मिट्टी है इसमें जिस जिसका जन्म हुआ वो अपने आप बहुत कुछ कह जाता है। स्वामी विवेकानंद ने बोला है, जो हमारे देश के जो किसान हैं उनको घड़ी देखने का ज़रूरत नहीं है, वो ऊपर की तरफ देख के बोल देता है बारह बज के बारह मिनट हुआ है। वो भारत है, ये ये देश है। गंगा तो नदी है, किसी भी नदी को हम गंगा ही बोलते हैं, तो सूर्य नमस्कार करता है सूरज की तरफ देख के। तो इसलिए इस देश को जिन्होंने जाना नहीं वो बाहर से नहीं कह सकता है, इसलिए इस देश को पहले जानना चाहिए। मैंने नया कुछ नहीं बोला और मैं यही कहता हूं, जो मैं स्वाभिमानी हूँ इस मामले में, मेरे को इस देश में जन्म हुआ है तो इसलिए उस दिशा में ना जाके मेरे को उसमें जाना चाहिए जो त्रिपुरा को डेवलपमेंट करने के लिए, त्रिपुरा के लोगों को जो पिछले 40 साल में बेरोजगारी मिली है, महिला के ऊपर अत्याचार मिली है, कंस्ट्रक्शन नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, इसको आगे बढ़ाना है, उस दिशा में सरकार काम कर रही
अब मेरा आखिरी सवाल, पूर्व में प्रयोगशाला को माना जाता है त्रिपुरा को, क्योंकि आपने पूरी तरह से लेफ्ट टू राइट कन्वर्ट कर दिया। आने वाले दिनों में क्या चैलेंजेस होंगे और इस पूरे अचीवमेंट को कैसे देखते हैं?
है। देखिए, आने वाले जो चैलेंजेस है, चैलेंजेस है ये जो शब्द है, इससे मेरे थोड़ा सा आ, मैं इसका विरोध करता हूँ। <clears throat> चैलेंज नहीं है मेरे जनता के साथ, मेरा क्या चैलेंज होगा? मेरा आने वाले समय में इनको रोजगार दिलाना है, तो रोजगार दिलाने के लिए सरकार काम तो कर रही है। हमने दो टीएसआर बटालियन का केंद्र सरकार से परमिशन मिला, उसका ऑन प्रोसेस है, तो बाईस लोगों का नौकरी के लिए आएगी सामने। उसके बाद एजुकेशन डिपार्टमेंट में हमने कम से कम पंद्रह से सोलह हजार की नौकरी मिलने वाले हैं त्रिपुरा में। हाँ, इसके लिए बीएड करना पड़ेगा, तो बीएड के लिए हमने बजट में रखा, बीएड में चार कॉलेज हम नया खुल रहा है और एक महिला के लिए रिजर्व है। और इसमें जो भी ट्रांसपेरेंट रिक्रूटमेंट नीति में जो रिटन टेस्ट में आएगी, सिलेक्ट होने के बाद सरकार उसका व्यवस्था कर रहा है, पैसे का बैंक से हो जैसे भी हो, वो जाके अपना सिलेक्शन के बाद बीएड करे, टेट करे और उसके बाद ज्वाइनिंग करे।
लेफ्ट टू राइट पर क्या कहेंगे, उसको कैसे देखते हैं प्रतिक्रिया?
देखिए, लेफ्ट टू राइट ये तो त्रिपुर श्री माँ का है। ये जो इतना बड़ा 25 साल की सरकार ध्वस्त हो गई, वो अकेला कोई पार्टी नहीं कर सकता। ये साथ पूरा जनता थे, 37 लाख त्रिपुरा की जनता है, जुनून था, लोगों को मुक्त मुक्ति चाहिए था। मुक्ति मतलब एक स्वाधीन अपना जो ओपिनियन रखना चाह रहे थे, उसी का ही ये प्रतिफलन। दूसरा सबसे बड़ी बात है त्रिपुरा श्री माता का जो आशीर्वाद है, माँ ने अपने भूमि को मुक्त करना चाहते थे इन लोगों से, तो उनके आशीर्वाद हम लोगों के साथ थे, जनता के साथ थे, माँ के आशीर्वाद। मैं तो आपके माध्यम से बोलूँगा, दूसरा नरेंद्र मोदी हमारे देश के प्रधानमंत्री है, इनके ये तीन कॉम्बिनेशन में त्रिपुरा में परिवर्तन आई। और आपके माध्यम से ये मैं बोलूँगा, जो त्रिपुरा तो है ही है, त्रिपुरा के बाहर देश में जहां भी है, आ, लोगों को लगता है जो ये चैलेंज था, 25 साल की सरकार गिराना कठिन था, लगता है, तो आए एक बार त्रिपुर श्री माता के पास आए, दर्शन करे, तो उनको समझ में आएगी। हर व्यक्ति पर्सनल भी कोई आ, कोई एमबीबीएस कर रहा है, कोई एमडी कर रहा है, कोई इंजीनियरिंग कर रहा है, कोई बिजनेसमैन है, वो आ, वो आके एक बार माता का दर्शन करे, आशीर्वाद ले, तो 25 साल के सरकार जैसे गिरा दिया, ठीक वैसा ही अपने जीवन में आपने सक्सेस होना है, अपने संस्था में आपको सक्सेस होना है, तो इनके पास आइए, आशीर्वाद लीजिए, निश्चित आप जीवन में सक्सेस हो जाएंगे।